Hello friends, Seema Arvind vlog में आप लोगों का स्वागत है। I hope आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की दुआ से हम भी अच्छे हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मार्केट जैसी पेटी, तो आप लोग कंटिन्यू बने रहें। तो फ्रेंड्स, ये हमने एक बॉल मैदा लिया है और मैदे में हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसमें हम घी डालेंगे, लगभग दो से तीन चम्मच घी डालेंगे। तो फ्रेंड्स, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी का मावन लगाने से बहुत ही क्रिस्पी पेटीज बनके तैयार होंगी। तो इस तरह से हम अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मुठिया बांधने से पता चल जाएगा आपको। और इसी तरह हम मिक्स करेंगे। अब हम इसका डो तैयार करेंगे। जैसे पूड़ियों का डो तैयार करते हैं उसी तरह हम डो तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, डो हमने तैयार कर लिया है। अब हम इसे ढक कर रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। तो अब हम ये हमने आलू लिया है और इसे हम फोड़ लेंगे। आलू हमने लगभग चार से पाँच ली है। इसे इसी तरह हम फोड़ लेंगे सारी आलू को। तो आलू हमने फोड़ लिया है। अब हमने ये कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में तेल डाल दिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे, थोड़ी सी कुटी हुई धनिया डालेंगे और थोड़े से हम इसमें हरे मिर्च कटे हुए डाले हैं। अब हम इसे भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जीरा हमारा भुन गया है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। तो प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो प्याज हमारा पक गया है। अब हम इसमें डालेंगे छोटी एक चम्मच हल्दी पाउडर और इसे हम भून लेंगे। अब हम इसमें बॉईल किया हुआ मटर डालेंगे और इसे अच्छे से हम भून लेंगे। तो अब हम इसमें मैश की हुई आलू डाल देंगे आलू को हम भून लेंगे। तो इसमें कुछ मसाले भी हमें ऐड करने हैं। तो यहाँ पर हम आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच धनिया पाउडर। तो अब हम मसाले को मिक्स कर लेंगे। मसाला भी हमारा भुन रहा है और अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। तो इसे भी हम बराबर चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो अब हम इसे मैसर से मैश करेंगे। जितनी भी इसमें गुठलियाँ हैं सारी गुठलियों को हम मैश कर लेंगे ताकि पेटीज में मसाला भरते वक्त कोई भी परेशानी ना हो। तो इस तरह से हमने मैश कर लिया है। लगभग हमारा मसाला भी तैयार हो गया है। तो इसमें अब हम डालेंगे कटी हुई बारीक हरी धनिया पत्ती। तो इसे भी हम धनिया को मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मसाला भूनकर हमने तैयार कर लिया है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे। तो मसाले को हम ठंडा कर लेंगे। तो ये हमने लगभग दो से तीन चम्मच घी लिया है। अब हम इसमें डालेंगे तीन चम्मच मैदा डालेंगे। इसे बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट तैयार करेंगे। तो इस तरह से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये लेयर के लिए बहुत ही परफेक्ट है। इसे बहुत ही अच्छे से लेयर निखर के आएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरह सा स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। तो देखिए इस तरह से अगर आपको पतला लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा और भी मिला सकते हैं। तो देखिए ये बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम मैदा देख लेंगे, मैदा भी हमारा सेट हो गया है।
तो फ्रेंड्स, अब हम इसकी लोई बनाएंगे। तो इसे हम तीन भाग में कट कर लेंगे इस तरह से।
तो अब हम इसे लोई बनाकर बेल लेंगे। तो इसे बहुत ही पतला सा बेलना है, मोटा नहीं रखना है। जितना पतला आप बेल सकते हैं उतना पतला बेल लीजिए, उससे बहुत ही अच्छे लेयर्स बन के तैयार होंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पूरी बेल ली है। अब जो हमने पेस्ट तैयार करके रखा है वो हम इसी पे लगाएंगे। इससे बहुत ही अच्छे लेयर्स आएंगे पेटीज में। तो फ्रेंड्स देखिए, इसी तरह लगा लेंगे हम अच्छे से। अब हम इसके ऊपर डालेंगे मैदा। सूखा मैदा डालने से बहुत ही अच्छे से लेयर्स निकल के आते हैं। तो अब हम इसे करेंगे रोल, इस तरह से दबा दबा के। तो फ्रेंड्स, ये हमने रोल कर लिया है। अब हम इसे इस तरह से दबाएंगे और इसे दोबारा हमें इसे पतला करना है। तो इस तरह से हम पतला करेंगे। तो लोई हमारी थोड़ी सी बड़ी हो गई है। तो अब हम इसे बीच से कट कर देंगे। तो आधी हम रख देंगे अलग और इसे हम अच्छे से बेल लेंगे। तो देखिए, इस तरह से हमें पतला करना है। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरह से हमने बेला है। अब हम इसके ऊपर फिर से हम लगाएंगे घी का पेस्ट। तो अच्छे से लगा लेंगे इसी तरह। फिर से हम इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा डालेंगे।
तो अब हम इसे फिर से रोल करना है। इस तरह से रोल करेंगे हम। तो देखिए फ्रेंड्स, रोल हमने कर लिया है। अब हम इसे कट करेंगे। तो इसे बीच से हम कट कर देंगे। तो इसे हम इस तरह से दबा देंगे। इस तरह हम दबाकर इसे हम फ्रेंड्स बेल लेंगे।
अब हम इसे मीडियम पूड़ी बेलनी है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं करनी है और ना ही मोटी रखनी है। बहुत ज़्यादा पतली करेंगे तो इसमें लेयर नहीं बनेंगे। तो थोड़ा सा सूखा मैदा लगाकर हम इसे बेल लेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स, पूड़ी हमने बेल ली है। अब हम इसे कट करेंगे। तो देखिए इस तरह से हम चारों तरफ से कट कर देंगे इस तरह से। तो ये हमने कट कर दिया है। तो इसमें जो हमने मसाला तैयार किया था वो हम भरेंगे। बहुत ज़्यादा मसाला नहीं भरना है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसके चारों तरफ पानी लगा लेंगे थोड़ा-थोड़ा, ताकि तलते वक्त पेटीज खुले ना और अच्छे से चपक जाएं। तो इस तरह से हम इसे दबा देंगे। इस तरह से चारों तरफ हम इस तरह इस तरह से दबाएंगे। तो ये पेटीज हमारी बनके तैयार हो गई है और इसी तरह हम सारी पेटीज को बना लेंगे। तो ये पेटीज हमने बनाकर तैयार कर ली है फ्रेंड्स। तो अब हम इसे तलेंगे। तो ये हमने कढ़ाई रख ली है और कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया है। तो तेल को हम बहुत ज़्यादा नहीं गरम करेंगे, हल्का ही गरम करेंगे, नहीं तो पेटीज में लेयर्स नहीं बनेंगे और खस्ता नहीं बनेंगी पेटीज। तो लो फ्लेम पर हम पकाएंगे। तो तेल हल्का गुनगुना है, तो अब हम पेटीज को इसी में डाल देंगे और इसे चलाना नहीं है, ये धीमे धीमे पकेंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पेटीज सीख रही हैं और इसमें लेयर्स भी बहुत ही अच्छे से निखर रहे हैं। तो देखिए सारी पेटीज में बहुत ही अच्छे से लेयर्स आ रहे हैं। तो इसी तरह हम इसे उलट पलट कर अच्छे से पका लेंगे और लो ही फ्लेम पर पकाएं, नहीं तो अंदर से कच्ची रह जाएंगी और बाहर अच्छे से पक जाएंगी, लाल पड़ जाएंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पेटीज लगभग हमारी बनकर तैयार हो गई हैं। तो इस तरह से देखिए कितने अच्छे से लेयर्स आए हैं। फ्रेंड्स, इसे हम थोड़ी देर और तल लेंगे।
तो बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है और बहुत ही अच्छे से लेयर्स भी आए हैं इसमें। तो फ्रेंड्स, पेटीज हमारी पक चुकी हैं, अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह सारी पेटीज को हम बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पेटीज हमारी बनके तैयार हो गई हैं, कितनी स्मूथ सी और बहुत ही अच्छे से लेयर्स भी आए हैं। फ्रेंड्स, कोई भी फंक्शन हो या बर्थडे पार्टी हो, आप इस तरह से पेटीज बनाकर सभी को सर्व कर सकते हैं। तो ये पेटीज आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी खस्ता बनके तैयार हुई हैं हमारी पेटीज। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।